नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily Chhattisgarh current affair series में। आज हम 9 जून के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो की PDF आपको हमारे Telegram पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दी गई है। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें इस यूट्यूब चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। चलिए पिछले वीडियो में हमने जो भी पढ़ा था उसका क्विक रिवीजन हम कर लेते हैं। छत्तीसगढ राज्य की पहली national प्रो टाइटल विनर महिला किक बॉक्सर कौन बनी है? इसका सही उत्तर है स्वाति। छत्तीसगढ के हाथी प्रभावित इलाकों में ग्रामीणों को सतर्क करने एवं हाथियों के मूवमेंट की मॉनिटरिंग के लिए कौन सा ऐप विकसित किया गया है? इसका सही उत्तर है Chhattisgarh elephant tracking and alert app. Chhattisgarh में राज्य महिला उद्यमिता नीति कब तक के लिए लागू की गई है? इसका सही उत्तर वर्ष 2023 से 28 तक के लिए। छत्तीसगढ में राज्य महिला उद्यमिता नीति 2023-28 के तहत महिला स्व सहायता समूह को अतिरिक्त आर्थिक निवेश प्रोत्साहन के रूप में अनुदानों में कितने प्रतिशत का अतिरिक्त अनुदान दिया जाएगा? इसका सही उत्तर है पांच प्रतिशत का। हांगकांग में आयोजित वुमेन्स एशिया बेसबॉल चैंपियनशिप में छत्तीसगढ से कौन सी खिलाड़ी इंडियन टीम का हिस्सा रही है? इसका सही उत्तर है अंजलि। एनआईआरएफ की ओवरऑल रैंकिंग 2023 में कौन सा इंस्टीट्यूट टॉप पर है? इसका सही उत्तर है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास का। अपनी खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? इसका सही उत्तर है केरल। पिछले वीडियो का क्विज क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ में वर्तमान में कितने आंगनबाड़ी केंद्र संचालित है? इसका सही उत्तर है छियालीस हजार छह सौ साठ। चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। केंद्र सरकार ने वर्ष 2023-24 के लिए सामान्य धान के न्यूनतम समर्थन मूल्य को बढ़ाकर कितने रुपए प्रति क्विंटल कर दी गई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दो हजार एक सौ तिरासी रुपए। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सामान्य धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य पूछा है तो दो हजार एक सौ तिरासी रुपए है और ग्रेड ए धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है ना दो हजार दो सौ तीन रुपए है। केंद्र सरकार ने ना वर्ष 2023-24 के लिए धान के न्यूनतम समर्थन मूल्य में एक सौ तिरालीस रुपए की बढ़ोतरी किया है। वर्ष 2023-24 के लिए धान के न्यूनतम समर्थन मूल्य में सात प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। न्यूनतम समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी से जो है ना सामान्य धान जो है दो हजार एक सौ तिरासी रुपए प्रति क्विंटल और ग्रेड ए धान जो है दो हजार दो सौ तीन रुपए प्रति क्विंटल हो गया है। वहीं मूंग का जो समर्थन मूल्य है ना उसमें आठ सौ तीन रुपए की बढ़ोतरी किया गया है और सबसे अधिक आठ हजार पांच सौ अंठावन रुपए प्रति क्विंटल जो है मूंग को किया गया है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, न्यूनतम समर्थन मूल्य जो 2023-24 में है ना उसमें सबसे ज्यादा समर्थन मूल्य किसका है? मूंग का है, आठ हजार पांच सौ अंठावन रुपए। और अगर आपको प्रतिशत में पूछेगा कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है तो सात प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो धान का समर्थन मूल्य है केंद्र सरकार के द्वारा वो दो हजार एक सौ तिरासी रुपए है सामान्य धान का और ग्रेड ए धान का दो हजार दो सौ तीन रुपए है। और छत्तीसगढ शासन जो है ना उन्होंने अट्ठाईस सौ रुपए प्रति क्विंटल में लेने की घोषणा की है।
अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा धान के न्यूनतम समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी के बाद छत्तीसगढ़ में धान कितने रुपए प्रति क्विंटल बिकेगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दो हजार सात सौ तिरासी रुपए प्रति क्विंटल जो है वो बिकेगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, दो हजार सात सौ तिरासी रुपए जो प्रति क्विंटल है ये सामान्य धान का समर्थन मूल्य है जो छत्तीसगढ़ में बिकेगा। केंद्र सरकार द्वारा वर्ष दो हजार तेईस-चौबीस में धान के न्यूनतम समर्थन मूल्य में एक सौ तिरालीस रुपए की बढ़ोतरी की गई है। इससे अब छत्तीसगढ़ किसानों को धान में दो हजार सात सौ तिरासी रुपए प्रति क्विंटल मिलेगा। इससे पूर्व केंद्र सरकार के समर्थन मूल्य दो हजार चालीस रुपए में छत्तीसगढ़ राज्य शासन के द्वारा प्रति क्विंटल जो है छह सौ रुपए की इनपुट सब्सिडी दिया जाता था। इससे किसानों को प्रति क्विंटल दो हजार छह सौ चालीस रुपए मिल रहा था। तो ध्यान रखिए दोस्तों, सामान्य धान का जो है ना वर्तमान में न्यूनतम समर्थन मूल्य कितने दो हजार एक सौ तिरासी रुपए और इसमें छह सौ रुपए की इनपुट सब्सिडी दिया जाएगा तो दो हजार सात सौ तिरासी रुपए प्रति क्विंटल जो है सामान्य धान में मिलेगा। और ग्रेड ए धान की जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो दो हजार दो सौ तीन रुपए है, जिसमें छह सौ रुपए इनपुट सब्सिडी दिया जाएगा तो यह दो हजार आठ सौ तीन रुपए जो है प्रति क्विंटल बिकेगा। और, और छत्तीसगढ़ शासन ने अट्ठाईस सौ रुपए प्रति क्विंटल में धान खरीदी करने का जो है ना घोषणा किया है। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने वर्ष दो हजार तेईस-चौबीस के लिए धान के न्यूनतम समर्थन मूल्य में कितने रुपए की वृद्धि की है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी एक सौ तिरालीस रुपए की। अगला प्रश्न है, नारायणपुर में Chendru Mandavi the tiger boy की प्रतिमा का अनावरण किसने किया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी श्री कवासी लखमा ने किया है। उद्योग मंत्री श्री कवासी लखमा ने नारायणपुर जिले के प्रवास के दौरान टाइगर बॉय के नाम से प्रसिद्ध चेंद्रू मंडावी की प्रतिमा का अनावरण जिला मुख्यालय नारायणपुर के नया बस स्टैंड चौक एवं ग्राम पंचायत गढ़ बंगाल में किया है। उल्लेखनीय कि जी टाइगर बॉय के नाम से प्रसिद्ध जो चेंद्रू मंडावी का जो जन्म है वो नारायणपुर जिले के ग्राम गढ़ बंगाल में हुआ था। उनकी दोस्ती बाघ से होने के कारण इनको टाइगर बॉय के नाम से जाना जाता है। चेंद्रू और बाघ की दोस्ती पर बनी the film the jungle saga को उन्नीस सौ संतानवे में ऑस्कर अवार्ड प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न है, आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास विभाग द्वारा वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कितने छात्रावास आश्रम संचालित किए जा रहे हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तीन हजार दो सौ चौरानवे। आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास विभाग द्वारा छत्तीसगढ़ में संचालित छात्रावास एवं आश्रमों के अधीक्षकों के लिए Raipur में तीन दिवसीय प्रशिक्षण प्रारंभ हुआ है, जो कि दस जून तक दिया जाएगा। उल्लेखनीय है कि ना वर्तमान में आदिम जाति तथा अनुसूचित विभाग द्वारा छत्तीसगढ़ में तीन हजार दो सौ चौरानवे छात्रावास आश्रम संचालित किए जा रहे हैं, जिसमें से दो हजार सात सौ चौहत्तर जो है अनुसूचित जनजाति के लिए हैं, चार सौ तिरासी जो है अनुसूचित जाति के लिए है एवं सैंतीस छात्रावास आश्रम जो है वो अन्य पिछड़ा वर्ग के हैं।
प्री मैट्रिक छात्रावास आश्रमों में प्रवेशित छात्र छात्राओं को वर्तमान में जो है ना एक हजार रुपए प्रति माह की दर से शिष्यवृत्ति प्रदान की जा रही है। सरकार की घोषणा के अनुसार ना इस वित्तीय वर्ष से इस शिष्यवृत्ति को बढ़ाकर पंद्रह सौ रुपए प्रति माह किए जाने का बजट में प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है, national इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क 2023 की रैंकिंग में उच्च शिक्षण संस्थाओं के बीच 101 से 150 की सूची में स्थान प्राप्त करने वाला छत्तीसगढ़ का इकलौता विश्वविद्यालय कौन सा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, कलिंगा विश्वविद्यालय। National institution ranking framework NIRF 2023 की रैंकिंग में ना कलिंगा विश्वविद्यालय छत्तीसगढ़ का इकलौता विश्वविद्यालय है जिसे उच्च शिक्षण संस्थानों के बीच 101 से 150 की सूची में स्थान मिला है। यह सम्मानित सूची में सम्मिलित होने वाला छत्तीसगढ़ प्रांत का पहला विश्वविद्यालय है। एनआईआरएफ के द्वारा दी गई रैंकिंग का महत्वपूर्ण स्थान है, जिसके द्वारा संपूर्ण देश के उच्च शैक्षणिक संस्थानों की गुणवत्ता का मूल्यांकन करके उन्हें रैंकिंग प्रदान की जाती है। अब इसी रैंकिंग में जो है ना प्रबंध संस्थानों में आईआईएम Raipur जो है ना ग्यारहवां रैंक हासिल किया है, चिकित्सा संस्थानों में एम्स Raipur ने उनचालीसवां रैंक हासिल किया है और प्रौद्योगिकी संस्थान में ना आईआईटी Bhilai ने इक्यासीवां रैंक हासिल किया है और फार्मेसी संस्थानों में ना गुरु घासीदास विश्वविद्यालय Bilaspur ने देश भर में तिरालीसवां रैंक प्राप्त किया है। अगला प्रश्न है, बॉडी बिल्डिंग के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ से किसने golden book of world record में नाम दर्ज कराया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रमेश हिरवानी ने। बॉडी बिल्डिंग के क्षेत्र में लगातार 35 वर्षों तक अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय अवार्ड प्राप्त कर देश प्रदेश व धीवर समाज का नाम रोशन करने वाले रमेश हिरवानी को golden book of world record में नाम दर्ज कराने पर सफलता मिली है। अवार्ड प्रदान करने के लिए golden book of award Asia के प्रमुख डॉक्टर मनीष बिश्नोई व उनकी टीम ने अवार्ड प्रदान किया है। उन्होंने बताया कि पूरे वर्ल्ड में छत्तीसगढ़ के धमतरी निवासी रमेश हिरवानी पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने इतने वर्षों तक बिना कोई फूड सप्लीमेंट के प्राकृतिक तरीके से व्यायाम करके यह मुकाम हासिल किए हैं और लगातार 35 वर्षों तक ऐसा करने वाले पहले व्यक्ति हैं, इसलिए उनको यह अवार्ड प्रदान किया जा रहा है। चलिए दोस्तों, अब हम कुछ इंपॉर्टेंट national international current affairs के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामसर स्थलों के संरक्षण के लिए किस योजना को शुरू किया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अमृत धरोहर योजना को। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय क्रूज शिप सेवा किस देश के बीच शुरू हुई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भारत और श्रीलंका। अगला प्रश्न है, दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर किस राज्य में बनाया जा रहा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तेलंगाना में।
दोस्तों आज के लिए आपका प्रश्न है, छत्तीसगढ में मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत वर्ष 2023 में कितनी कन्याओं के विवाह के लिए लक्ष्य निर्धारित किया गया है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका सही उत्तर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों उत्तर गलत हो या सही, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.